अब सब लोगों को मेरा नमश्कार, सबसे पहले मैं महाविकास अगाडी के ठाकरे साहब, पवार साहब और महाराश्य कॉंग्रेस के नेताओं को बहुत-बहुत बधाई और शुक्रिया बदा करना चाहता हूँ इतनी शांदार दू दिन की मीटिंग ओगनाईज करने के केवल पार्टियों का एलाइंस नहीं है, यह इंडिया एलाइंस इस देश के 150 करोड़ लोगों का एलाइंस है, और यह लोग एक साथ आए हैं, देश के लोग इकठे हो रहे हैं, और बहुत बड़ी संख्या में लोग इकठे हो रहे हैं, और देश के लोग इकठे हो रहे है 21 सथी के भारत का निर्मान करने के लिए आज हमें बहुत दुख होता है कि आज हमारे देश के अंदर जो सरकार है मोदी सरकार मुझे लगता है कि आजाद भारत की सबसे भरष्ट सरकार और सबसे एहिंकारी सरकार है एक भारते होने के नाते मुझे बहुत दुख होता है पिछले तीन चार दिन से हम पढ़ रहे हैं कि विदेशों के अख़बारों के फ्रंट पेज के ओपर खबरे छप रही है कि हमारी भारत सरकार एक आदमी के लिए काम कर रही है वो एक आदमी भारत से पैसे निकाल निकाल के बाहर विदेश मिले जा रहा और भारत सरकार, मोदी सरकार, देश के प्रदानमंत्रियों की मादद कर रहे हैं बहुत दुक होता है प्भारते होने के नाते बे देशों में तो खबरे छपनी चाहाई कि भारत में ये अच्छा हो गया भारत में वह तब देश का नाम आगे बढ़ेगा एसे थोड़ी पता चलता है कि सारी सरकार एकी आदमी के लिए काम कर रही है, सारी सरकार भुष्टाचार में डूबी हुई है, आज हमारे लोगों के घर का खर्चा नहीं चल रहा हूँ, लोगों की आमदनी नहीं है, आमदनी उतनी है, खर्चे बढ़ते जा रहे हैं, सरकार के पास जाते है पूरी सरकार एकी आदमी के लिए काम करने में लगी हुई है इस से ज़्यादा एहिंकारी सरकार आज तक कभी नहीं हुई और ये लोग अपने आपको भगवान से भी बड़ा समझने लग गए और जब को याद में अपने आपको भगवान से बड़ा समझने लगता है तो फिर उसका पतन भी जल्दी होता है मुझे बेहत खुशी है कि इंडिया एलाइंस में सब लोग आपस में जुड़ रहे हैं एक चीज़ मैं देख रहा हूं बहुत बड़ी बड़ी ताकतें आप सब को लगने लगा है कि इंडिया एलाइंस मोधी सरकार के आने वाले समय मोधी सरकार के पतन का कारण बने वाला है तो बहुत बड़ी बड़ी ताकतें इस इंडिया एलाइंस को तोड़ने में लगेंगी बहुत बड़ी बड़ी ताकत है पिछले कुछ दिनों समय देख रहा हूँ जबरदस्ती क्या दिखाया जाएगा इसकी उसके से लड़ाई हो गई जबरदस्ती दिखाने की कोशिश की जाएगी मैं पिछली तीन मीटिंग अटेंड कर चुका मैं आपको पूरी जिम्मेदारी के साथ कह सकता हूँ जितनी अच्छे से और जितने प्यार और महबबत से सारी मीटिंगs हुई है किसी की किसी के साथ लड़ाई नहीं है और यहां पे जितने लोग बैठे हैं कोई पद के लिए नहीं आया सब 140 करोड लोगों के इस भारक देश को बचाने के लिए आया इसको तरक्की के रास्ते पिले जाने के लिए आया कोई अलपिपद के लिए नहीं आया सो मैं मुझे बहुत खुशी है दो दिन की हमारी मीटिंग बहुत अच्छी रही और सबने आगे बढ़ बढ़ के आज मीटिंग में जिम्मेदारियां लिए किसी ने सीट शेरिंग करवाने की जिम्मेदारी लिए किसी ने मीडिया की जिम्मेदारी लिए किसी ने सोशल मीडिया की जिम्मेदारी लिए मुझे पूरी उमीद है कि आने वाले समय के अंदर पूरा भारत इकठा होगा और इस एहंकारी द्रश्टाचारी तानाशाही सरकार का पतन का कारण बनेगा।